हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल आज मैं इस वीडियो में आपको कोलेस प्लांट्स जितनी भी मेरे पास कालक्षन हो सभी प्लांट्स दिखाऊंगी और इस प्लांट्स का केरिंग कैसे करना है सभी डिटिल्स मैप से शेयर करूंगी फ्रेंड्स जिस आप देख सकते हो इस अभी कोलेस के प्लांट्स है तो यह प्लांट्स के लीफ्स बहुत कुपसूरत दिखते हैं और थोड़े से कलर्फुल भी रहते हैं इसके कलर्स काफी लाइक डिफरेंट शेड्स में आपको मिल जाएंगे इसको आप अपने ग्यार्री में यह प्लांट्स को बाचाने कहीं की तरीका है आप जितना हो सके मेर्ज के पहले या प्लांट्स से उनके सब कुटिंग स करके आप लागा दिजी एक इक से एक में से आप 4-5 प्लांट कुटिंग लागा दिजी तो वप आच्छे लिए और located first मिलाट्स चॉक घएड़र आपके पास दूसरा रहेगा तो अभी यह plants का sunlight requirement के बारे में बताती हूं और यह plants जो है इसको shaded area पसंद रहेगा इसको जादा sunlight नहीं लगेगी सुबो की morning sunlight 30 minutes या वन नवर तक मिलगा है तो चलेगा पट इसको shaded में रखिए अगर आप sunlight में ज्यादा देर रखने से इसके पत्ते सूप जाते है तो अभी आपन इसके मिट्टी के बारे में बात करेंगे इसका soil mixture जो है आप 50% garden soil 25% cocopit and 25% vermicompost यूज़ कर सकते हैं अगर आप चाहे तो garden soil में थोड़ा आप sand भी मिला सकते हो और फेटिलाइजर इसको इतना जरूरी नहीं है बाट आप 2-3 महने में एक बार थोड़ा से सीवीड दे सकते हैं वर्मी कॉंपोस्ट यूज़ काउडंग भी दे सकते हो और यह plants का जो rooting इतना डीप नहीं रहता है तो आप rooting इसको आप छोटे गमले में लगा सकते हो मैंने यह 6 इंचे स्पॉट में लगाया हुआ है आप इसको 6-7 इंचे स्पॉट में ग्रो कर सकते हो अभी भात करते हैं इसके प्रॉपागेशन के बारे में इसको प्रॉपागेट करना बहुत इजी है यह plants काटिंग से एजिली प आप सिर्फ इसको एक 5-6 इंच से कट कर दीजे 5-6 इंच का कटिंग लिजीए और जिर्फ एक दो लीपस रखके राके के लीपस हाटा दीजे उसको सिर्फ मिट्टी में आप लगा दीजे जनरली अप जब भी कटिंग ग्रो करना चाहरे हुआ है आप कोको पीट में लागा इसमें वोवर वॉट्रिंग मत किजी एंड़न्स के लिए तो आप ऐसे अभी मैंने ये सभी कटिंग से लागाया हो है इसके मादर प्लांट्स में आपको दिखाती हूं अभी तर रखने के करें जगा नहीं है वह बहुत सारे हैं मेरे पास में इसके मादर प्लांट्स पर यह अभी में आपको कलेक्शन दिखाती हूं जितने भी मेरे पास वरेटी है यह एक वरेटी है इसके लीफ्स अच्छे से शेड्स इसके अच्छे रहते लीफ के शेड्स तो यह बहुत अच्छे दिखते है गाडन में यह देखिए इसका कलर ऐसा है मैंने दो कटिंग्स लगाया था बादर प्लांट से यह एक शेड्स है मेरे पास यह एक जैसे आप देख सकते इसको थोड़ा सा संलेट हल्की सी संलेट सुपो की लगा था तो यह संलेट से यह लीफ्स ऐसा बन हो गयते तो इसलिए यह प्लांट को जैद असनलेट में नहीं रखना है अगर आप यह दूसरा एक है अभी आप देख सकते हो इसको इसको आप इसे फ्लवरिंग करता है अगर आप COP बिं चैनल होगा की प्लाइंट का को जितना सब्सक्राइब हैं येक था ये इस इससें अ दाप है तकि में आपको दिखा सकूं आप सिर्फ इसको यह हम से पिंचिंग कर दीजिए तो इसको निकाल देना है तो अभी इधर से 2-3 ब्रांचेस आजाएंगे तो इससे आपका प्लांट काफी बुशी रहेगा जैसे देख सकते अपने थोड़ा प्लांट बुशी है और यह वाले प्लांट थोड़ा से लेगी है आप देख सकते तो इसको अभी हम क्या करेंगे यह जो उपर के जो लीफ्स दिख रहे है उसका निकाल देजिए पिंचिंग करना जरूर है ताकि इसमें से ब्रांचेस निकल के आए इससे निकाल देजिए तो अभी मैंने यहां से निकाल दिया है तो अभी इधर 2-3 ब्रांचेस आजाएंगे अभी यह वाला इसको भी आपक प्लांट लेगी नहीं बनता है यह ज्यादा लेगी रहने से इसका लूक अच्छा नहीं दिखेगा तो मैंने सभी इसलिए रखा है ताकि मैं वीडियो में आपको दिखाऊं कि मैं कैसे इसका पिंचिंग कर रहे है अभी इसको कर देंगे हुआ है और इसको पिंचिंग करना है प्लांट न सुपरना उसक को पिन हो आपने प्रिन यह हटाना भरी है यह यह देखें धुझ सिh उन उन हम यह डब कन कान आप यह एक बेबी प्लांट है हे छातिं से ग्रों किया था यह अग्ई ऑमादर प्लांट है और मैंने इसको कटिंग से ग्रोव किया था यह और एक वेरेट्री है इसके लिल से इसे दिखिए यह जो मैंने कटिंग से ग्रोव किया था यही उसका मदर प्लांट है यह एक वेरेट्री है इसके लिफ्स देखिए यह भी प्लांट इतना ग्रोव नहीं हुआ है इसको मैं थोड़ा से पिंचिंग करने से ब्रांचेस अच्छे से और इदर आएंगे दो तिन ब्रांचेस नए वाले ब्रांचेस शूट आट करेंगे अभी यह जो है यह मैंने कट कटिंग लेकर आए थी तो मैंने इसमें इसा ही लगा दिया कटिंग इसको लगा के आट-दस दिन हो गया है अब यह अच्छे से ग्रोव भी हो रहा है तो एक वरेटी है मेरे पास तो एक प्लांट्स अच्छे से ग्रोव होते हैं सिर्फ आपको एक चीज का ध्यान रखना है कि इसको ओवर वाटरिंग नहीं करना है और सन्नेट में नहीं रखना है और इसकी मिट्टी वेल ड्रेंड होनी चाहिए और इसको आप फ्रेक्वेंट्ली प्रूनिंग किजिए आइंडल्स के फ्लावर्स हाटा दीजिए तो यह अच्छे से ग्रोव होगा और सम्मर में इसका थोड़ा ज्यादा केर लेना पड़ेगा आपको तो इसको सिर्फ आप सम्मर आने के पहले इसके काटिंग किदर भी ऐसे लगा दीजिए तो और बहुत सारे प्लांट्स तो मैं अभी आपको एक-एक दिखाती हूं मेरे पास जो भी वरैटीस है पास से अभी विंटर सीजन में यह प्लांट्स अच्छे से ग्रोव खरेंगे किंकि इसको सॉफ्ट सनलाइट मिलता है विंटर में तो एक खराब भी होंगे ज्यादा सूखेंगे भी नहीं तो आप इसको विंटर में इसको मल्टिप्ले कर सकते हो बस आज के लिए इतना है फ्रेंट्स आई होप आपको एक वीडियो अच्छा लागा होंगा इप लाइक में वीडियो प्लीज सब्सक्राइब टू में चैनल थैंक यू फ्रे अगा हम वीडियो अखरी इतना है हम वीडियो नहीं के सही होई कि आतना है लिए 되지 है ट्रेंगela topics औरी, श्यू जहाँ ट्यों हैית अगू इसको